Hey guys, welcome back to my channel Deepika Style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है ये lauki ki sabji, जो कि मैं बनाने वाली हूं बिना प्याज लहसुन के। तो अगर कोई प्याज लहसुन नहीं खाता है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इसको बनाया है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। lauki खाना चाहिए, सेहत के लिए भी अच्छा होता है। तो चलिए फिर फटाफट से वीडियो देख लेते हैं और I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। अगर हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तो वीडियो को शुरू करते हैं।
अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो lauki बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे lauki ली है एक, उसको अच्छे से छील कर और काट लिया है और अच्छे से वॉश कर लिया है। ऐसे कुछ छोटे-छोटे टुकड़ों में काटा है। आप कैसे भी टुकड़ों में काट सकते हैं, लंबे-लंबे भी रख सकते हैं। तो बाकी की हम सामग्री देख लेते हैं कि और हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिए हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है जिससे मैं सब्जी को फ्राई करूँगी। नेक्स्ट यहाँ पे लिया है जीरा एक चम्मच, नमक लिया है स्वाद के अनुसार, दो से तीन ग्रीन चिली ली है। नेक्स्ट यहाँ पे कुछ ड्राई मसाले हैं, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। नेक्स्ट यहाँ पे एक बारीक टमाटर चॉप करके रखा हुआ है और बारीक धनिया चॉप करके। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो गैस पे मैंने यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दी है और जो हमने ऑयल लिया था उसको डाल दिया है। ऑयल गर्म हो चुका है, अब हम इसमें जीरा ऐड कर दिए हैं। तो जीरा जैसे ही गोल्डन ब्राउन हो जाता है तो हम इसमें ग्रीन चिली ऐड कर देते हैं। बहुत ही सिंपल बनाने वाली हूँ मैं ये रेसिपी। तो दोनों चीज़ें हो गई हैं। अब हम इसमें कटी हुई lauki ऐड कर देते हैं और अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने lauki और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम एक लीड की मदद से इसको ढक देते हैं और तीन से चार मिनट के लिए हम इसको भाप में पकने देते हैं। तो देख लेते हैं तीन से चार मिनट हो चुके हैं। ये देखिए lauki ऑलमोस्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे पहले हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हमने जो टमाटर चॉप करके रखे हुए थे उनको ऐड कर देंगे और टमाटर के साथ ही साथ हम इसमें नमक ऐड कर देंगे ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए जल्दी। तो इन सभी चीज़ों को हम अगेन फिर से मिक्स करेंगे और एक लीड की मदद से हम इसको ढक देते हैं दो से तीन मिनट के लिए ताकि टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए।
तो यहाँ पे मैं एक लीड से कवर कर देती हूँ और अगेन दो से तीन मिनट के लिए हम इसको भाप में पका लेते हैं। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे ड्राई मसाले। धनिया पाउडर है एक चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो इन सभी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे और मसाले के साथ ही हम इसको एक मिनट के लिए अगेन भूनेंगे। तो लीड से कवर कर देती हूँ मैं। तो एक मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए परफेक्ट सब्जी बनकर हमारी तैयार है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये पक चुकी है। अब हम इसमें लास्ट डालेंगे धनिया पत्ती गार्निशिंग के लिए। और धनिया पत्ती डालने से सब्जी का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इसको बनाया है सब्जी को और बहुत क्विक तरीके से इसको बनाया है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो सब्जी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसको सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो सब्जी को मैंने एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। गर्मा गर्म सब्जी बनकर तैयार है बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में और खाने में भी आप इसको बना सकते हैं। ब्रेकफास्ट में भी आप पराठे के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है, क्विक रेसिपी है। तो आप ज़रूर मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या कुछ अदर वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।